प्रशांत किशोर सिवान में बोल रहे थे और प्रशांत किशोर कहते हैं कि बिहार तब बदली जब अच्छा लइकन सन के वार्ड सदस्य बनावल जाई, पाँच छह हजार लइकन सन के मुखिया बनावल जाई, कुछ अच्छा लइकन सन के विधायक बनावल जाई। और उसके बाद प्रशांत किशोर कहते हैं कि कुछ अच्छा लइकन सब जब सरपंच बन जाई हसन, कुछ अच्छा लइकन सब जब जिला परिषद बन जाई हसन, तबे बिहार बदल सकेला। अगर हमनी के ई सोचतानी सन कि खाली मुख्यमंत्री के बदलला से बिहार बदल जाई तो ऐसन बात नहीं है। प्रशांत किशोर की जन सुराज की पद यात्रा पूरे बिहार जाने वाली है और प्रशांत किशोर सिवान में जब ये सब बोल रहे थे तब हजारों लोग चुपचाप बैठकर उनकी बातों को सुन रहे थे। और जब प्रशांत किशोर ने गांव के इस मुद्दे को एकदम से अच्छे तरीके से उठा दिया तब सारे लोग एक साथ ताली बजाने लगते हैं। प्रशांत किशोर कहते हैं कि मुख्यमंत्री के बदलने से पूरा बिहार नहीं बदलेगा। वो कहते हैं कि हमें जड़ में काम करना पड़ेगा। उनके कहने का आशय ये था कि जो लोग ये सोचते हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री को बदलकर हम लोग बिहार को बदल देंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। प्रशांत आगे कहते हैं कि देखिए, आपको अच्छे लोगों को चुनकर वार्ड सदस्य बनाना होगा। वो कहते हैं कि जब पांच छह हजार अच्छे लड़के मुखिया का चुनाव जीतेंगे, सरपंच का चुनाव जीतेंगे, तब बिहार में बदलाव हो सकता है। वो आगे कहते हैं कि कुछ अच्छे लड़के जब सरपंच बन जाएंगे, जिला परिषद बन जाएंगे, विधायक बन जाएंगे, तब हम सोच सकते हैं कि बिहार अच्छे राह पर जाएगा। प्रशांत किशोर की इस बात का मतलब अगर आपको समझना है तो आपको बहुत भीतर से इस सिस्टम को समझना होगा। हम जब भी विकास की बात करते हैं तो हमको लगता है एक राज्य का मुख्यमंत्री ही है जो सब कुछ डिसाइड करता है, लेकिन असलियत ये नहीं है। असलियत ये है कि राज्य के मुख्यमंत्री के अलावा राज्य के अफसरान, राज्य के मुखिया, राज्य के जिला परिषद, राज्य के सरपंच, राज्य के विधायक, राज्य के वार्ड सदस्य भी ये डिसाइड करते हैं कि वो राज्य कैसे काम करेगा, वो राज्य विकसित होगा कि नहीं होगा। और प्रशांत किशोर की सबसे अच्छी बात यही है कि प्रशांत जमीन पर जाते हैं, प्रशांत जमीन की बात करते हैं और उनको पता है कि कहां पर चोट मारना है। जन सुराज यात्रा की शुरुआत होती है चंपारण से और प्रशांत रोज चल रहे हैं। 25, 30, 40 किलोमीटर चलकर प्रशांत किशोर उन लोगों से मिलने का प्रयास कर रहे हैं जो लोग एकदम से राजनीतिक रूप से त्रस्त हो चुके हैं। उनको मालूम पड़ गया है कि बिहार बदलेगा नहीं। प्रशांत सिर्फ ये उदाहरण नहीं देते हैं, वो कई उदाहरण देते हैं। वो कहते हैं कि बिहार 30 सालों से गुलाम बनकर इसीलिए है क्योंकि लालू यादव और नीतीश कुमार के हाथ में सत्ता है। वो कहते हैं कि बिहार इसीलिए गुलाम गुलामी कर रहा है क्योंकि हमारे पास भाजपा और आरजेडी के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं है। और प्रशांत किशोर जब ये सब कह रहे थे तब वहां तमाम हजारों लोग जो खड़े थे वो एकदम से ताली पीट रहे थे। और प्रशांत किशोर का ये वार्ड सदस्य, मुखिया, सरपंच, विधायक और जिला परिषद वाला उदाहरण इतना शानदार था कि लोग अब ताली बजाने से खुद को रोक नहीं पाए।
प्रशांत किशोर गांव-गांव घूम रहे हैं, हर जगह जाकर प्रशांत किशोर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और लोगों को ये समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि असलियत में बिहार को कैसे बदला जा सकता है। प्रशांत किशोर का मुद्दा यह है कि हम जाकर बिहार के लोगों को यह समझाएं कि बदलाव कैसे मुमकिन है। और प्रशांत जब ये मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, विधायक और जिला परिषद वाला उदाहरण देते हैं, तब लगता है कि प्रशांत किशोर की आर एन डी की जो टीम होगी वो एकदम से बेहतर काम कर रही है, क्योंकि असलियत यही है कि अगर आपको सिस्टम बदलना है तो पहले तो सिस्टम में जाना पड़ेगा। और सिस्टम में जाना का मतलब ये नहीं हुआ कि आप सीधा मुख्यमंत्री बन जाए, आपको उस सिस्टम में छोटे से छोटे पद पर बैठे लोगों को ठीक करना होगा। और एक बार सोच कर देखिए कि हर पंचायत का मुखिया अगर सही तरीके से काम करने लगे, हर क्षेत्र का जिला परिषद अगर सही तरीके से काम करने लगे, हर क्षेत्र का विधायक अगर ठीक तरीके से बिना चोरी किए, बिना घूस किए काम करने लगे, तो उस राज्य का भला होगा कि नहीं होगा। प्रशांत किशोर वो रणनीतिकार हैं जिनको पता है कि लोग क्या चाहते हैं और वो इसी बिनाम पर काम भी करते हैं। प्रशांत जहां भी जाते हैं एकदम मुद्दे की बात करते हैं, टू द पॉइंट बोलते हैं और उनको पता है कि उन्हें क्या बोलना है। बाकी मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, विधायक और जिला परिषद को जितवाकर वाकई में अपने क्षेत्र को बदला जा सकता है। प्रशांत किशोर की ये मुहिम इतनी शानदार है कि इस पर टिप्पणी नहीं की जानी चाहिए। और प्रशांत बिना कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाए जब लोगों के बीच जाते हैं तब लगता है कि कोई है जो ये सोच रहा है कि सब कुछ बदल सकता है और बदलने का प्रयास भी कर रहा है। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इत्तला करेंगे। आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।